जिस तरह से वहाँ का मुआयना किए हैं और जिस उनके रिपोर्टिंग के आधार पर चंद्रशेखर जी गारंटी के साथ चुनाव निकाल रहे हैं।
जी। जी।
बात रही अलायंस की तो अलायंस तो उन्हीं का क्यों, पूरे भारत के जितने अंबेडकरवादी हैं सबका अलायंस होना चाहिए। भारत में अगर बीजेपी को उखाड़ के फेंकना है, सामंतवादियों को नतमस्तक करना है, तो सारे अंबेडकरवादी लोगों को एकजुट होना होगा।
हम्म। जी। हम्म। मायावती को बीएसपी के समर्थक कह रहे हैं कि नेक्स्ट पीएम बहन जी।
देखिए, कह देना और कथनी और करने में अंतर होता है। देखिए, मायावती जी के साथ आने की जो बात है तो चंद्रशेखर जी तो कई बार बोले हैं कि महंत जी तो बुलाएं।
हाँ। हाँ। पर
देखिए, सवाल ये है कि जब सरकार के खिलाफ लड़ते हैं तो अपने हक अधिकार के लड़ते हैं, तो एने से क्या लोगों को तो उग्रवादी, आतंकवादी, नक्सलवादी, माओवादी क्या नहीं उपमा सरकार देती।
हाँ। 2024 चुनाव के मद्देनजर रखते हुए भीम आर्मी शाह आजाद समाज पार्टी के चीफ चंद्रशेखर आजाद बिजनौर के नगीना के नगीना लोकसभा सीट से जो है चुनावी मैदान में जो है दमखम के साथ उतर गए। हर दिन कोई ना कोई जो है चंद्रशेखर आजाद की एक से एक जो है बड़ी रैलियां हो रही है। लेकिन अभी भी सवाल जो है अलायंस को लेकर है, क्योंकि अभी भी चंद्रशेखर आजाद बिना किसी पार्टी के अलायंस के साथ, यानी ना तो एनडीए और ना ही इंडिया अलायंस के अलायंस में जाए बगैर चंद्रशेखर आजाद जो है लगातार चुनावी मैदान में उतर कर जो है प्रचार प्रसार कर रहे हैं। इस मसले पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए बक्सर जिला के भीम आर्मी के जिला प्रवक्ता हैं, जिला अध्यक्ष हैं, इन लोगों से बात करेंगे। स्वागत है पहले सर।
जी धन्यवाद आपके चैनल को।
क्या लग रहा है चंद्रशेखर जी जीतेंगे नगीना से?
देखिए, हमारे वरीय पदाधिकारी आज़ाद समाज पार्टी के जौहर आज़ाद, अमर ज्योति और कई वरीय कार्यकर्ता जो है बिहार से गए हुए हैं प्रचार के लिए।
हम्म,
यहाँ तक हमारे बक्सर ज़िले से अनिल प्रधान भी गए हैं और उन लोग जिस तरह से वहाँ का मुआयना किए हैं और जिस उनके रिपोर्टिंग के आधार पर चंद्रशेखर जी गारंटी के साथ चुनाव निकाल रहे हैं।
हम्म, जी। जी। गारंटी के साथ?
जी।
और वहां पर तो बीएसपी के सांसद है गिरीश चंद्र जी, तो उन पर भरोसा लोगों का ज्यादा है बीएसपी पर।
देखिए, सवाल ये है कि चंद्रशेखर जी संघर्षों के लिए जाने जाते हैं और भीम आर्मी संघर्ष के लिए जानी जाती है और उसके आधार पर वहाँ पे जो अलायंस बना हुआ है, जाटव, मुस्लिम, दलित जो लोग हैं चाह रहे हैं कि नगीना से चंद्रशेखर जी को इस बार चुनाव निकाल दिया जाए।
हम्म, हाँ। लेकिन चंद्रशेखर आजाद भी किसी अलायंस में नहीं है, पूरे देश में एनडीए है और इंडिया का लड़ाई शुरू है, इसमें चंद्रशेखर आजाद पीछे में टपक गए हैं, एक बिना किसी अलायंस के साथ चुनाव लड़ रहे हैं। तो लग रहा है कि जनाधार मिलेगा सर कि बस गोरखपुर की तरह जो है पत्ता गुल हो जाएगा, जमानत जब्त हो जाएगी।
देखिए, हमने बोला है कि वरीय पदाधिकारियों के जो वो लोग गए हैं और प्रचार प्रसार किए हैं, जनता से जो जनादेश मिला है, जो लोगों ने भरोसा दिलाया है, उसके आधार पर हम कह सकते हैं कि चुनाव चंद्रशेखर जी का निकल रहा है। बात रही अलायंस की, तो अलायंस तो उन्हीं का क्यों, पूरे भारत के जितने अंबेडकरवादी हैं सबका अलायंस होना चाहिए। बीएसपी का अलायंस होना चाहिए, भारत मुक्ति मोर्चा के वामन मेश्राम का अलायंस होना चाहिए।
हम्म।
ये सारे लोग तो अभी अलायंस नहीं बना रहे हैं, लेकिन मेरा कहना है कि भारत में अगर बीजेपी को उखाड़ के फेंकना है, सामंतवादियों को नतमस्तक करना है, तो सारे अंबेडकरवादी लोगों को एकजुट होना होगा, तब जाके ही खत्म होंगे लोग।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। चूंकि सर पूरे देश में एनडीए और अ, इंडिया अलायंस का माहौल है, तो ये बताइए कि इस न एनडीए हो चाहे इंडिया अलायंस हो, बहन कुमारी मायावती हो, चंद्रशेखर आजाद हो, रामदास आठवले हो, प्रकाश अंबेडकर हो, वामन मेश्राम हो, इन लोगों के लिए कोई जगह नहीं है, तो फिर ये सभी लोग एक प्लेटफॉर्म पर क्यों नहीं आ रहे हैं?
देखिए, कहीं ना कहीं लोगों की अपनी अपनी कार्यनीति है, कार्यशैली है, और अपने अनुसार लोग कर रहे हैं।
तो क्या चंद्रशेखर आजाद को मायावती के साथ आकर काम करना चाहिए?
देखिए, दोनों का अलायंस होना चाहिए।
हाँ।
मायावती जी हो, हमने तो दोनों का ही क्यों, हम तो पूरे भारत के जितने अंबेडकरवादी हैं सबको बोले कि एक मंच पे आना चाहिए।
हाँ।
किसी कारणवश अगर नहीं आते हैं तो उनको कहीं ना कहीं उसका खमजाना तो भुगतना पड़ रहा है।
हाँ। भुगतना पड़ेगा।
बिल्कुल, लेकिन जो संघर्ष की बातें की जाती है, चंद्रशेखर जी के संघर्ष के बदौलत जो दलित, जाट, मुस्लिम वोट जो मिलने जा रहा है, उस आधार पे हम कह सकते हैं कि इस बार जो है नगीना से चंद्रशेखर जी का चुनाव निकलेगा।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 तो प्रधानमंत्री किसको देखना चाहते हैं 2024 में?
देखिए, सवाल यह है कि जो प्रधानमंत्री की बात है, एनडीए की बात है इधर, लेकिन जहां तक नहीं बन पा रहा है अलायंस, तो अब प्रधानमंत्री के लिए हम तो कहेंगे कि सारे लोग एकजुट होकर एक चेहरा को दें।
हाँ। हम्म।
जब तक गठबंधन नहीं बनता है तो हमको नहीं लगता है कि बीजेपी को हराया जा सकता है।
हम्म। हम्म। मायावती को बीएसपी के समर्थक कह रहे हैं कि नेक्स्ट पीएम बहन जी।
देखिए, कह देना और कथनी और करने में अंतर होता है सर।
क्या कह रहे हैं, कैडरेट वोट है सत्ताईस परसेंट बहन जी का।
देखिए सर, सवाल ये है कि सत्ताईस परसेंट कैडर वोट बोल रहे हैं, लेकिन आप देखे होंगे कितना सीट निकल रहा है उनका, ये तो आप भी देखे होंगे।
हाँ। हम्म। अभी नौ गो सांसद है उनका दानिश अली को छोड़कर।
देखिए, नौ गो सांसद है या दस गो है, उससे वो मायने नहीं रख, मायने रखता है कि क्या आप दस गो या बारह गो से आप पूरे पीएम बन सकते हैं?
हम्म। हम्म।
क्या आप बहुमत सिद्ध हो सकता है?
चुनाव लड़ेंगे तो बढ़ेगा ना, जीतेंगे नहीं ये सीटवा।
बढ़ेगा तो कितना बढ़ेगा सर? एक बढ़ सकता है, दो बढ़ सकता है, लेकिन मेरा कहना है कि बढ़ेगा क्या, रेशियो तो घट रहा है।
घट रहा है।
अभी बिहार की स्थिति देख लीजिए, उत्तर प्रदेश की स्थिति देख लीजिए, है ना?
हाँ हाँ।
तो स्थिति को देखने पर ये लग रहा है कि उनका अब जो है धीरे धीरे जनाधार का कहीं ना कहीं बट्टा लग रहा है और उनको एहसास भी हो रहा है।
हम्म। हम्म।
और हम कहेंगे कि चंद्रशेखर जी को अलायंस में उनको लेना चाहिए।
और मायावती जी के साथ आना चाहिए।
देखिए, मायावती जी के साथ आने की जो बात है तो चंद्रशेखर जी तो कई बार बोले हैं कि महन जी तो बुलाए, बहन जी तो ये करे, लेकिन बहन जी पहल ही नहीं करेंगे तो वो क्या करेंगे?
हाँ। हाँ।
बिना बिन बुलाए कोई जाता है, बिन बाराती कोई।
ऐसे ही आतंकवादी को ले लें बहन जी, हैं? भीम आर्मी क्या करती है? सड़कों पर जाकर एफआईआर करवाती है, लड़कों को जेल में डलवाती है। ऐसे लोग को बहन जी लें।
देखिए, सवाल है कि आप कह रहे हैं कि आतंकवादी है, आतंकवादी का परिभाषा आप भी बता दीजिए क्या होता है।
हम्म।
क्या अगर हक अधिकार के लिए जुल्म अत्याचार के खिलाफ अगर सड़कों पर उतरना होगा और उसको लोग बोलेंगे कि आतंकवादी है तो ये गलत परिभाषा है, बल्कि वे जन आंदोलन के लिए जाने जाते हैं और वो जो है जननायक उनको कहना चाहिए कि इसलिए कि जनता के समस्याओं पर लड़ते हैं।
हाँ। हम्म। राजद्रोह का मुकदमा लगा था, एनएसए लगा था उन पर।
देखिए, सवाल ये है कि जब सरकार के खिलाफ लड़ते हैं तो अपने हक अधिकार के लड़ते हैं तो एनएसए क्या लोगों को तो उग्रवादी, आतंकवादी, नक्सलवादी, माओवादी क्या नहीं उपमा सरकार देती है।
हाँ। हम्म।
सरकार की मंशा अलग है और वो भी बीजेपी जो सरकार है जो आरएसएस के इशारे पर चलती है, तो विचारधारा के आधार पर तो वो कभी जन विरोधी है ही है हमेशा, वो जनता का कभी हित साबित हुआ ही नहीं है, बल्कि S C S T O B C को मूर्ख बनाकर और हिंदू मुस्लिम के राइट कराकर और जातीय सांप्रदायिक ताकतों को इशारा देकर और जो है हमारे ही कुछ लोगों को मानसिक रूप से गुलाम बनाकर और जीतने का काम किए हैं।
हम्म।
ओबीसी के लोगों से अपील करेंगे, क्योंकि ओबीसी के नौजवान आज भी आरएसएस, हिंदू वाहिनी वगैरह के वो लोग बैनर तले मानसिक रूप से गुलाम है। जिस दिन लोग ओबीसी के लोग जो है ललई सिंह परियार बनेंगे और लक्ष्मण यादव बनेंगे, उस दिन इनकी खटिया खड़ी हो जाएगी।
चलिए तो देखिए प्रवक्ता साहब थे, क्या लग रहा है साथ होना चाहिए चंद्रशेखर मायावती जी को
जी जी बिल्कुल साथ होना चाहिए।
और मिलकर काम करना चाहिए, साथ होना चाहिए सर।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन बहन जी क्या लग रहा है किसमें कमी है, कौन किसके पास नहीं जा रहा है, कौन किसको नहीं ले रहा है?
अब देखिए वो लोग तो वरीय पदाधिकारी बताएँगे हम लोग तो चाहते हैं कि जो भी बहुजन के लोग हैं जो भी बहुजन के नेता हैं वो लोग एक साथ एक मंच पर आए।
दोनों एक साथ आए हैं। हम्म। हम्म, देखिए पूरे लोग जो है भीम आर्मी के चाहे समर्थक हो या चाहे बहुजन समाज पार्टी के समर्थक हो, दबे मन से बहुजन समाज पार्टी के समर्थक कहते हैं कि चंद्रशेखर आजाद जी साथ में आते तो सीट निकल जाता। तो देखिए होना चाहिए एक साथ।
जी होना चाहिए हम लोग तो चाहते हैं बहुत दिन से चाहते हैं इस बात को।